कक्षा 9 के लिए उर्दू की पाठे पुस्तक नवाए उर्दू भाग एक आईए सुनते हैं नवाए उर्दू भाग एक का दस्वा सबक वली महम्मद वली सफ़ा नंबर एक सो नौ हिस्सा नज्म सफ़ा नंबर एक सो दस घजल तारूफ घजल अर्बी का लफ़ है इसके असली मानी है महबूब से बाते करना औरतों से बाते करना वो शायरी जिसे घजल कहते हैं उसमें बुनियादी तोर पर इश्किया बाते बयान की जाती हैं लेकिन आहिस्ता आहिस्ता घजल में दूसरे मजामीन भी दाखिल होते गए हैं और आज ये कहा जा सकता है कि घजल में तकरीबन हर तरह की बाते की जा सकती हैं यही वज़ा है कि घजल अर्दू की सबसे मखबूल सिन्फ सुखन है घजल का हर शेर आम तोर पर अपने मफहूम के अदबार से मुकमल होता है जिस तरह अशार की तादाद भी मुकर्रर नहीं यो तो घजल में अमूमन पांच या साथ शेर होते हैं लेकिन बाज घजलों में ज्यादा अशार भी मिलते हैं कभी कभी एक ही बहर काफिय और रदीफ में शायर एक से ज्यादा घजली कह देता है इसको दु घजला से घजला चहार गजला कहा जाता है गजल का वो आखरी शेर जिसमें शायर अपना तखलूस इस्तेमाल करता है, मक्ता कहलाता है। गजल या शाह बैत कहलाता है। जिस गजल में रदीफ ना हो और सिर्फ काफिये हो उसको गैर मुरदिफ गजल कहते हैं। अख पैदाईश और जाए पैदाईश सब के बारे में इखतलाफ है। लेकिन बेश्टर लोग इस बात पर मुटफिक हैं कि उनका नाम वली मुहमद और तखलूस वली था। वो औरंगाबाद में पैदा हुए और अब्तिदाई तालीम वहीं हासल की। बाद में एहमदाबादा कर उन्होंने शाह वजीहुद्दीन की खानकाह के मदरसे में तालीम मुकमल की। और यहीं शाह नूरुद्दीन सहरवर्दी के मुरीद हुए। वली ने फार्सी अलफाज और अंदाज बयान की आमिजश्ट से एक नया रंग पैदा किया। वली के कलाम का ये नया रंग ना सिर्फ उनकी मखबूलियत का बाइस बना बलकि उस जमाने के देहली के शोरा ने भी इसका असर कुबूल किया और वो भी इसी अंदाज में शा आम हुआ जो आगे चल कर रोज बारोज तरकी करता गया। वली का इंतिकाल एहमताबात में हुआ। गसलों में खयाल की नुद्रत और बयान की लताफत पाई जाती है। उन्होंने अपनी गसलों में हुस्न औ इश्क के मजामीन के साथ साथ तसवफ औ मुआरफत को भी जगा दी। इश्किया वारदात औ कैफियात के बयान में सुरूरु मस्ती का अंदाज पाया जाता है। वली महभूब के हुस्न के दाखली असरात के साथ साथ उसके खारजी औसाफ का बयान बड़े पुरलुत्फ और दिलकश अंदास में करते हैं। वली की जुबान में एक खास मिठास है जो हिंदी, देसी और फार्सी के अलफास को तवाजन के साथ इस्तिमाल करने से पैदा हुई है। हर सहर शोख की निगह की शराब मुझ अंखां का खुमार खोती है। क्यूंके मिलना सनम का तर्क करूं दिल बरी इख्तियार खोती है। ऐवली आब इस परी रू की मुझ सिने का गुबार खोती है। सफा नंबर 113 मश्क लव्जो मानी मुफलिसी गरीबी खोना ले जाना, खत्म कर देना, गुम करना जमयत सुकून ठहराओ आखा आखें खुमार प्यास यानी शराब की तलब लेकिन इसे बहुत से लोग नशे के माने में भी इस्तमाल करते हैं। यहां दूनों माने सही हो सकते हैं। सनम महबूब असल माने बुथ क्यूंके क्यूंकर आब चमक पानी यहां चमक के मानी में हैं। दिलबरी महबूबियत मुझ मेरे मेरा परीरू परी चहरा यानी खुबसूरा चहरे वाला सिने सीना गुबार रंजीत की नाखुशी सफ़ा नंबर 114 गौर करने की बात गसल में बहुत से अलफाज ऐसे आये हैं जो अब नहीं बोले जाते जैसे मुझ कूं यानी मुझ को आखां यानी आखें सिने यानी सीना कूं यानी को मुझ बामानी मेरा मेरे इस गजल के आखरी शेर में एक लव्ज आब आया है यहां इसके मानी चमक्के हैं लेकिन आब पानी को भी कहते हैं सवालों के जवाब लिखिए सवाल नमबर एक मर्द का एतबार खोने से शायर की क्या मुराद है सवाल नमबर दो कौन सी चीज शायर के सीने का गुबार खो रही है सवाल नमबर तीन शायर सनम से मिलना क्यूं नहीं तरक कर पाता है सफा नमबर 115 अमली काम इस घजल को बुलंद आवाज से पढ़िए और जबानी याद कीजिए इन अलफाज को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए मुफलिसी, बहार, एतबार, सहर, इख्तियार, गुबार कुछ अलफाज ऐसे होते हैं जो लिखने में एक जैसे नहीं होते और उनको पढ़ने में मामूली सा फर्क होता है जैसे जैसे नजर नजर नजीर नजीर असरार इसरार अलम इल्म अकल अकल आप अपने उस्ताज से इन अलफाज का फर्क मालूम करके लिखिए गजल के दूसरे शेर में एक लफ्स हासिल आया है अगर हम इसके शुरू में लाम जमा अलिफ यानि लाम अलिफ जबर ला लगा दें तो इसके मानी ही बदल जाएंगे और ये लफ्स बन जाएगा ला हासिल यानि जिससे कुछ हासिल नहो आप इसी तरह ला लगा कर पाँच अलफास लिखिए इसी के साथ नवाय उर्दू भाग एक का दस्वा सबक यहां खत्म होता है इसके बाद सबक क्यारा आता है प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत प्रस्तुती